दोस्तों, अगर आपका सिबिल स्कोर बिल्कुल ही खराब हो चुका है या अगर आपका सिबिल स्कोर अभी तक बना ही नहीं है, कोई भी बैंक या फाइनेंस कंपनी ना ही आपको लोन दे रही है और ना ही आपको क्रेडिट कार्ड दे रही है, आप परेशान हो चुके हो अपने सिबिल स्कोर को अच्छा करने के लिए, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही मदद रूप होने वाली है, क्योंकि आज हम एक ऐसे क्रेडिट कार्ड के बारे में बात करेंगे जिसे हर कोई आसानी से और जीरो सिबिल स्कोर पे भी अप्लाई कर सकता है और इस क्रेडिट कार्ड का आप रेगुलर यूज करके अपना सिबिल स्कोर भी बिल्ड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आज हम जिस क्रेडिट कार्ड के बारे में बताने वाले हैं उसका नाम है paisabazaar step up credit card, जिसे एसबीएम बैंक ने लॉन्च किया है। दोस्तों एक क्रेडिट कार्ड एक सिक्योर क्रेडिट कार्ड है। इसे सिक्योर क्रेडिट कार्ड इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इस क्रेडिट कार्ड को आप fd बेसिस पे ले सकते हो, यानी कि फिक्स्ड डिपॉजिट पे ही इस क्रेडिट कार्ड को आप ले सकते हो। और दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आप मात्र 2000 की fd करा के इस क्रेडिट कार्ड को आप ले सकते हो। उसके अलावा दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड में आप जितने की fd कराओगे उसका 100% ही आपको क्रेडिट लिमिट मिलेगा, यानी कि यहाँ पर आप 2000 की fd कराते हो तो आपको 2000 की ही क्रेडिट लिमिट मिलती है। इसके अलावा एक कार्ड लाइफ टाइम के लिए फ्री रहेगा और इस कार्ड में आपको रिबेट वगैरह भी देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल बात करें तो दोस्तों ये कार्ड उनके लिए वरदान रूप साबित हो सकता है जिसका सिबिल स्कोर अभी बना ही नहीं या बहुत ही खराब है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम इस paisabazaar step up credit card के बारे में स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी देंगे और अप्लाई प्रोसेस भी बताएंगे, तो ये वीडियो को अंत तक जरूर देखो। सो नमस्कार दोस्तों, jaggugyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरह के नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों paisabazaar का सेटअप कार्ड कुछ इस तरीके से दिखेगा। इस पे paisabazaar लिखा हुआ मिलेगा। एसबीएम बैंक ने इस कार्ड को लॉन्च किया है। इसमें रुपए का नेटवर्क रहेगा और इस कार्ड के थ्रू आप कॉन्टैक्टलेस पेमेंट भी कर सकते हो। fd बेसिस पर यह कार्ड आप ले सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आप fd यानी कि फिक्स्ड डिपॉजिट कराओगे उस पर 6.1% का पर एन्यूम के हिसाब से इंटरेस्ट रेट मिलेगा। उसके अलावा Lifetime Free credit card रहने वाला है और इस कार्ड को लेने के लिए कोई भी ब्यूरो चेक की रिक्वायरमेंट नहीं है। इस कार्ड की लिमिट को दोस्तों आप इंटरेस्ट फ्री 30 से 50 दिन के लिए यूज कर सकते हो। इसमें ज्वाइनिंग फीस कुछ भी नहीं है, रिन्यूअल और एनुअल फीस कुछ भी नहीं है। 6.1% का fd पर इंटरेस्ट मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों fd कराने के तुरंत ही बाद आपको वर्चुअल क्रेडिट कार्ड मिल जाता है। उसके बाद 10 से 15 दिन के अंदर आपके एड्रेस पर आपको फिजिकल क्रेडिट कार्ड भी मिल जाता है। 20 से 50 दिन तक आप इंटरेस्ट फ्री इस कार्ड की लिमिट को आप यूज कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर आप जो भी fd कराओगे उसका 100% आपको लिमिट मिलेगी, यानी कि अगर आप यहाँ पर 60,000 की fd कराओगे तो पूरे का पूरा 60,000 ही आपको इस कार्ड में लिमिट मिलेगी। और भी दोस्तों इस कार्ड के बारे में आप जानकारी लेना चाहते हो तो आप paisabazaar की वेबसाइट पर आकर इस कार्ड के बारे में और भी जानकारी ले सकते हो।
अब दोस्तों इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए आपको प्ले स्टोर से paisabazaar की ये वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेनी है, जिसका लुक कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो इसे इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद सिंपली इसे ओपन करना है। तो ओपन करने के बाद सबसे पहले कुछ आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों इस एप्लीकेशन के कुछ इंस्ट्रक्शन बताया है, तो इसे साइड पर स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको इस एरो का ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो एरो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन दिखेगा गेट स्टार्ट, तो सिंपली उस पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे गेट स्टार्ट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको साइन इन करना है, तो आप यहाँ पर दो तरीके से साइन इन कर सकते हो। पहला, आप अपनी जीमेल आईडी से साइन इन कर सकते हो और अपने मोबाइल नंबर से साइन इन कर सकते हो। तो हम यहाँ पर मोबाइल नंबर से साइन इन करेंगे। तो सिंपली हम यहाँ पर sign in with mobile number पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। उसके बाद दोस्तों अगर आप paisabazaar की इस एप्लीकेशन के कोई भी अपडेट आप अपने व्हाट्सएप में चाहते हो तो यहाँ पर इसे ऑन रहने देना है, अन्यथा यहाँ पर आप इसे ऑफ कर सकते हो। उसके बाद सिंपल सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे सेंड ओटीपी पर क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो यहाँ पर ऑटो सेट हो जाएगा और आपके सामने paisabazaar एप्लीकेशन का होम पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों paisabazaar बहुत सारी फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइड करता है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। यहाँ से आप क्रेडिट कार्ड ले सकते हो, पर्सनल लोन ले सकते हो, माइक्रो लोन ले सकते हो, बिजनेस लोन ले सकते हो, अपने पर्सनल लोन को ट्रांसफर कर सकते हो, न्यू होम लोन ले सकते हो, अपने होम लोन को भी ट्रांसफर कर सकते हो और लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी भी ले सकते हो। लेकिन दोस्तों आज की वीडियो में हम यहाँ पर सेटअप क्रेडिट कार्ड के बारे में बात करेंगे। अगर आप इनकी दूसरी कोई फाइनेंस सर्विस के बारे में जानना चाहते हो तो मुझे कमेंट करो, मैं उसके ऊपर एक डिटेल में वीडियो बना दूंगा। लेकिन आज के वीडियो में हम सिर्फ सेटअप क्रेडिट कार्ड के बारे में ही जानेंगे। तो सेटअप क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा सेटअप क्रेडिट कार्ड, तो सिंपली उस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही सेटअप क्रेडिट कार्ड ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है कि अ सिक्योर कार्ड अगेंस्ट और फिक्स्ड डिपॉजिट। यहाँ पर एक कार्ड शो करेगा, ऐसा कार्ड आपको यहाँ से मिलेगा। नीचे दोस्तों यहाँ पर इसके कुछ फीचर बताया है कि यहाँ पर आपको फिक्स्ड डिपॉजिट पर 6.1% का इंटरेस्ट मिलेगा। ये कार्ड का यूज करके आप अपना सिबिल स्कोर भी बिल्ड कर सकते हो। कंप्लीट डिजिटल प्रोसेस रहेगा, जीरो ज्वाइनिंग फीस रहेगी, फ्लेक्सिबल क्रेडिट लिमिट मिलेगी, यानी कि आप जितनी भी fd कराओगे उतनी आपको क्रेडिट लिमिट मिलेगी। और इस कार्ड पे दोस्तों आपको रिवॉर्ड वगैरह भी देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों इसी पेज में आप नीचे जाओगे तो आपको इसके फीस एंड चार्ज भी दिखेगा, जिसमें बताया है कि joining fees zero, annual and renewal fees भी जीरो है। रिवॉल्विंग क्रेडिट पर आपको मंथली थ्री परसेंट का चार्ज देना पड़ेगा और इस कार्ड के माध्यम से पैसा विड्रॉ करने पर आपको टू पॉइंट फाइव परसेंट चार्ज लगेगा और मिनिमम ढाई सौ रुपया चार्ज लगेगा, जो कि विड्रॉ पर हाई चार्ज लगाया जाता है। तो आपको किसी भी क्रेडिट कार्ड से कभी भी पैसा विड्रॉ नहीं करना चाहिए। अब दोस्तों इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको एक अप्लाई का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली उस पर क्लिक करना है। तो जैसे अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर भी दोस्तों कुछ फीचर बताया है कि यहाँ पर fd पर हंड्रेड परसेंट क्रेडिट लिमिट मिलेगी, इंस्टेंट वर्चुअल कार्ड मिल जाएगा, fd पर सिक्स पॉइंट वन परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलेगा और एक credit card lifetime free रहेगा। यहाँ पर दोस्तों इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए आपको फोर स्टेप कंप्लीट करने पड़ेंगे, जो यहाँ पर बताया है, जिसमें पहला है एप्लीकेशन, दूसरा है केवाईसी चेक, उसके बाद fd सिलेक्शन करना है और fd का पेमेंट करके आप इस कार्ड को ले सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर हम स्टेप बाय स्टेप जानेंगे कि आपको किस तरीके से यहाँ पर अप्लाई करना है। तो पहले स्टेप में दोस्तों यहाँ पर आपको बेसिक डिटेल देनी है, जिसमें सबसे पहले यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी एंटर करनी है, यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, यहाँ पर पैन का नंबर एंटर करना है और यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर ऑलरेडी शो होगा। उसके बाद यहाँ पर सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है।
तो दोस्तों जैसे ही सबमिट करोगे तो आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो जाएगा और आप दूसरे वाले स्टेप में पहुंच जाओगे। यहाँ पर दोस्तों आपके पैन कार्ड के आधार पर आपकी सारी डिटेल फेच की जाएगी, जो आपको इसे एक बार देख लेना है। उसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर आपको एक कम्युनिकेशन एड्रेस का ऑप्शन दिखेगा, जिसमें यहाँ पर बताया है कि क्या ऊपर जो एड्रेस है वही आपका कम्युनिकेशन एड्रेस है। अगर है तो यहाँ पर इस बॉक्स पर टिक रहने देना है, अन्यथा इसे अनटिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बताया है कि क्या आप नॉमिनी की डिटेल ऐड करना नहीं चाहते। अगर ऐड करना नहीं चाहते तो इस बॉक्स पे टिक रहने देना है, अन्यथा यहाँ पर आपको इसको अनटिक करके यहाँ पर आपको नॉमिनी की डिटेल देनी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपली सबमिट डिटेल पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही सबमिट डिटेल पर क्लिक करोगे तो आपका दूसरा स्टेप भी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा और आपके सामने तीसरा स्टेप आ जाएगा, जो कि है fd सिलेक्शन। यहाँ पर दोस्तों बताया है कि आप यहाँ पर जो भी fd कराओगे उस पर वन ईयर का टेन्योर मिलेगा और उसके बाद ऑटो रिन्यूअल हो जाएगी। और दोस्तों ये फिक्स्ड डिपॉजिट SBM बैंक द्वारा ही प्रोवाइड की जाती है। यहाँ पर नीचे दोस्तों fd प्लान बताया है, इनमें से आप जो भी प्लान सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर दो हजार रुपया, पाँच हजार रुपया, पंद्रह हजार रुपया और साठ हजार रुपया तक fd कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों आप कोई दूसरी अमाउंट की fd करवाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सी मोर प्लान, उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने दूसरा बहुत सारा प्लान आ जाएगा। इनमें से कोई भी अमाउंट की आप fd कराना चाहते हो तो यहाँ से आप इसे सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको एक बात ध्यान देनी है कि अगर यहाँ पर आप दो हजार की fd कराते हो तो आपको दो सौ रुपया ज्वाइनिंग फीस देनी पड़ेगी। उसके अलावा आप कोई भी fd कराओगे तो वहां पर आपको कोई भी ज्वाइनिंग फीस देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये बात का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर दोस्तों इसी पेज को नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर इनका कुछ बेनिफिट बताया है, जिसमें बताया है कि इस क्रेडिट कार्ड का यूज करके आप अपना सिबिल स्कोर बिल्ड कर सकते हो, रिवॉर्ड पॉइंट अर्न कर सकते हो। यहाँ पर आपको इंस्टेंट वर्चुअल कार्ड मिल जाता है, अपने fd पर हंड्रेड परसेंट क्रेडिट लिमिट मिल जाती है, आप अपने क्रेडिट लिमिट को कभी भी इंक्रीज कर सकते हो और ये credit card lifetime free रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी fd की अमाउंट सिलेक्ट करनी है कि कितनी अमाउंट की fd आप करना चाहते हो। तो हम दोस्तों यहाँ पर अभी दो हज़ार सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर क्रिएट fd फॉर रुपया दो हज़ार पर क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों अब कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों आपका तीसरा स्टेप भी कंप्लीट हो जाएगा और आप चौथे स्टेप पे आ जाओगे, जिसमें आपको यहाँ पर पेमेंट करना है fd का। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपके बैंक डिटेल एंटर करनी है। दोस्तों यहाँ पर बैंक डिटेल इसीलिए पूछी जाती है कि अगर आप अपनी fd तोड़वाते हो या अपनी fd मैच्योर हो जाती है तो उसकी अमाउंट आपको इसी बैंक अकाउंट में मिलेगी। तो यहाँ पर इसीलिए आपको बैंक डिटेल देने की जरूरत पड़ेगी। तो बैंक डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर आपके बैंक का आईएफएससी कोड एंटर करना है और वही अकाउंट नंबर दोबारा से यहाँ पर आपको एंटर करना है। उसके बाद सिंपली वेरीफाई एंड पे पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे वेरीफाई एंड पे पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको पेमेंट करने के लिए बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे कि आप यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हो, नेट बैंकिंग से भी पेमेंट कर सकते हो। इनमें से जिसमें भी आप यहाँ पर fd का पेमेंट करना चाहते हो उसे कर लेना है। तो दोस्तों जैसे आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाता है तो यहाँ पर आपको कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज मिल जाएगा, जिसमें आपके पेमेंट की डिटेल बताई जाएगी कि कितनी लिमिट आपको यहाँ पर मिली है। उसके बाद अगले स्टेप में आपको पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें यहाँ पर आपको एक पासवर्ड सेट करना है ताकि इस एप्लीकेशन में जब भी आप लॉगिन करो तो आपको ओटीपी से लॉगिन करने की जरूरत नहीं है, आप इस पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हो। तो पासवर्ड सेट करने के लिए यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है और यहाँ पर आपको पैन नंबर एंटर करना है। उसके बाद सिंपल कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना नया पासवर्ड सेट करना है। तो यहाँ पर पासवर्ड आप आठ अंकों से लेकर बारह अंकों तक सेट कर सकते हो।
जिसमें स्मॉल लेटर, नंबरिक और स्पेशल कैरेक्टर आए, इसी तरीके से आपको यहाँ पर पासवर्ड सेट कर लेना है। उसके बाद पासवर्ड सेट हो जाने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों बताया है कि congratulation, your setup credit card is ready to use now, यानी कि आपका सेटअप क्रेडिट कार्ड रेडी हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर आपने जो भी पासवर्ड क्रिएट किया है उसे यहाँ पर इस वाले पेज पे लॉगिन करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर शो करेगा। उसके बाद यहाँ पर आपने अभी जो भी पासवर्ड दिया है वो यहाँ पर एंटर करके लॉगिन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही लॉगिन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपके सामने कार्ड समरी आ जाएगी जिसमें आपकी fd की लिमिट दिखेगी और यहाँ पर आप जितनी लिमिट का यूज करोगे वो लिमिट भी यहाँ पर आपको शो करेगी। यहाँ से दोस्तों आप अपना वर्चुअल कार्ड भी देख सकते हो। यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने वर्चुअल कार्ड आ जाएगा। यहाँ पर चेक कार्ड डिटेल पर क्लिक करके आप अपना कार्ड नंबर, एक्सपायरी डेट और सीवीवी नंबर भी जान सकते हो। अब दोस्तों इस वर्चुअल कार्ड की मदद से आप किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से कोई भी सामान परचेस कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फिक्स डिपॉजिट का ऑप्शन दिखेगा जिस पर क्लिक करके आप अपनी fd की लिमिट भी देख सकते हो और यहाँ पर न्यू fd भी ऐड कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक मैनेज कार्ड का ऑप्शन मिलेगा जिस पर आप अपना कार्ड का पिन सेट कर सकते हो, मैनेज कार्ड यूजर्स कर सकते हो, अपने कार्ड को ब्लॉक या रिप्लेस कर सकते हो। ऐसे अपने कार्ड को पूरी तरीके से यहाँ से आप मैनेज कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से आप paisabazaar का सेटअप कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर आपको वर्चुअल कार्ड मिल जाने के बाद 10 से 15 दिन के अंदर आपके एड्रेस पर आपको फिजिकल क्रेडिट कार्ड भी मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप इस क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आपका सिबिल स्कोर खराब भी है तो भी आप एक क्रेडिट कार्ड ले सकते हो मिनिमम 2000 की फिक्स डिपॉजिट पर। अब दोस्तों यहाँ पर आप इस क्रेडिट लिमिट का यूज करके टाइम टू टाइम रिपेमेंट करोगे तो आपका सिबिल स्कोर इंक्रीज होना चालू हो जाएगा। उसके बाद एक बार आपका अच्छा सिबिल स्कोर बन जाए तो आप किसी भी बैंक से या फाइनेंस कंपनी से लोन या क्रेडिट कार्ड आसानी से ले सकते हो। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।